हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल Info Govt Jobs पर। तो दोस्तों आज का वीडियो आपका REET Exam 2020 को लेकर दोस्तों बड़ी खबर आपकी निकल कर आ रही है, जो आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। उससे पहले अगर आप चैनल को पहली बार विजिट करो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर ऑल पर क्लिक जरूर कर दीजिएगा, ताकि आते इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो यहाँ पर दोस्तों ये आपकी अपडेट निकल कर आ रही है। अब रीट व सीटेट सर्टिफिकेट की लाइफ टाइम होगी वैलिडिटी, एनसीटीई के फैसले में जगी नौकरी की आस। और यहाँ पर ही दोस्तों आपका अपडेट दिया गया है रीट को लेकर 26 तारीख को यहाँ पर आज यानी कि बहुत ही अहम आपकी मीटिंग होने वाली है, तो उस मीटिंग का भी अपडेट आपको मैं दूंगा। तो उससे पहले हम देख लेते हैं जो आपका रीट और सीटेट है उसका सर्टिफिकेट की वैधता जो 3 साल थी पहले, और वो यहाँ पर बढ़ाकर अब लाइफ टाइम कर दी गई है। यहाँ पर देखते हो क्या खबर है। प्रदेश में बीएड एवं बीएसटीसी पास युवाओं के लिए राहत भरी खबर है। एनसीटीई के शिक्षक पात्रता परीक्षा के प्रमाण पत्रों की वैधता ताउम्र रखने के प्रस्ताव में बेरोजगारों में नौकरी की आस और जग गई है। रीट व सीटेट सहित अन्य राज्यों की भी शिक्षक पात्रता परीक्षा के प्रमाण पत्रों की वैधता को लेकर एनसीटीई को की 50वीं साधारण सभा की बैठक में निर्णय लिया गया है। बैठक में सदस्यों ने नई शिक्षा नीति का जिक्र करते हुए बीएड व बीएसटीसी पास अभ्यर्थियों को यह राहत दी है। इसमें देश भर के शिक्षक भर्ती की परीक्षाओं की तैयारी में जुटे अभ्यर्थियों को बार-बार शिक्षक पात्रता परीक्षा देने से छुटकारा मिल सकेगा। नए नियमों के तहत अब अभ्यर्थी द्वारा एक बार टेट व अन्य शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण करने के बाद उसकी सात, सात साल वैधता होने की बजाय लाइफ टाइम वैधता रहेगी। वह इसी प्रमाण पत्र के आधार पर शिक्षक भर्तियों में शामिल हो सकेगा। हालांकि अंक सुधार के लिए परीक्षा में शामिल होने पर पाबंदी नहीं रहेगी। तो ये दोस्तों यहाँ पर बहुत ही अच्छी खबर आप सभी के लिए, क्योंकि ये कि यहाँ पर आप रीट की एग्जाम है वो आपका रीट की एग्जाम तो फिर भी आपका कुछ डिले रहती है, एक साल में एक बार आती है, पर सीटेट की जो एग्जाम है वो आपका छः महीने में एक बार, साल में दो बार एग्जाम है वो होती है। तो आप बार बार एग्जाम देकर अपने नंबर है वो सुधार सकते हो। ये नहीं है कि रीट की एक जो आपकी एक फाइल के अंदर आपके 80% नंबर आ गए एक पेपर के अंदर, तो वो मार्कशीट आप लाइफ टाइम काम में ले सकते हो। और आप दोबारा से अगर ट्राई करते हो तो हो सकता है आपके 85% बन जाएं, तो आप वो फाइल वो आपकी मार्कशीट है वो भी काम में ले सकते हो। तो ये यहाँ पर अच्छी खबर है दोस्तों। हालांकि अंक सुधार यहाँ पर ये एनसीटीई ने वर्ष 2011 में पहली बार तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती से पहले बीएड व बीएसटीसी धारकों को शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण करने की अनिवार्यता लागू की थी। एनसीटीई के बदले हुए नियम सभी राज्यों के बीएसटीसी व बीएड डिग्रीधारी युवाओं पर लागू होंगे। पहले 7 और फिर 3 साल तय हुई वैधता। तो यहाँ पर देखते हो 2011 में 2012 में रीट आयोजित आरटेट पात्रता की वैधता अवधि 7 साल और 2015-2017 में हुई रीट प्रमाण पत्रों की वैधता 3 साल तय की थी। इस साल हुए 7 लाख प्रमाण पत्र रद्द, यानी कि जो वैलिडिटी है वो ख़त्म हो गई, तो सात लाख प्रमाण पत्र है वो यहाँ पर निष्क्रिय हो गए। और ये यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो दिया गया है आपका रीट को लेकर अहम बैठक, रीट के सिलेबस निर्धारित सहित अन्य बिंदुओं को लेकर 26 अक्टूबर को शिक्षा राज्य मंत्री govind singh dotasra की अध्यक्षता में शिक्षा संकुल में बैठक होगी। इसकी शिक्षा विभाग की प्रमुख शासन सचिव, शिक्षा निदेशक व बोर्ड सहित अन्य अधिकारी शामिल होंगे। इस एन टी इसमें एनसीटीई के नए नियमों पर लेकर चर्चा होगी। पिछले प्रमाण पत्रों को लेकर एनसीटीई लेगी राय। शिक्षक पात्रता परीक्षा में प्रमाण पत्रों को लेकर एनसीटीई की टीम विधिय राय लेगी। इसके बाद राज्य सरकारों को इस संबंध में लिखा जाएगा। यदि इस साल वैधता समाप्त होने की वजह से रद्द हुए प्रमाण पत्र बहाल होते हैं तो प्रदेश में इकतीस हज़ार शिक्षकों के होने वाली थर्ड ग्रेड भर्ती में और ज़्यादा मारामारी होगी। यानी कि पीछे के जो प्रमाण पत्र आपके ख़त्म हो गए हैं, जिनकी वैलिडिटी ख़त्म हो गई है, अगर उनको यहाँ पर मान्य कर लिया जाता है तो इसमें आपका कंपटीशन थोड़ा सा कुछ ज़्यादा हो जाएगा दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ जानकारी हेल्पफुल है। तो मीटिंग की क्या अपडेट आती है वो आपको प्रोवाइड कराऊंगा, तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।